सबसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे कंट्री। कंट्री में हम इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे। इंडिया हमने सेलेक्ट किया कंट्री में। फिर do you have a passport, yes मेरे पास पासपोर्ट, अगर आपके पास नहीं है तो नो करिए। Do you have a national ID, yes. Do you have a licence, driving licence, yes. Submit कर दो। उसके बाद बोलेगा you can now verify your identity for the next twenty four, चौबीस घंटे तक ही आप कर सकते हो, उसके बाद नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद ये पढ़ लो जो भी डिटेल में है। उसके बाद स्टार्ट वेरीफाइंग करो। स्टार्ट वेरीफाइंग पे क्लिक करके आपको फिर क्या करना है, नेक्स्ट बढ़ना है। तो इसमें सिंपली यही दिया है कि you are selected and have the right documents to perform K Y C for the next twenty four hour. If you don't have so you will twenty four hour to free K Y C, ठीक है। ये सारी चीज़ें डिटेल्स में दिया हुआ है, तो आप ऐसे कर सकते हैं। और फिर हम क्या करेंगे कि स्टार्ट वेरिफिकेशन करेंगे। लोडिंग के वाई सी ले रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे दिखा रहा है कि तीन, तीन चीज़ें दिखा रहा है कि download the O T app, ठीक है। ओ टी ऐप आप डाउनलोड कर लो अगर आपके पास नहीं है, मेरे पास है, ठीक है। सेटअप योर ओ टी आइडेंटिटी, तो सेटअप आइडेंटिटी पे क्लिक करना है। उसके बाद थर्ड और है वेरीफाई विद ओ टी। तो पहले सेकंड वाले पे क्लिक करेंगे हम, और सेकंड वाले पे क्लिक करके जाएंगे हम आगे, ठीक है। तो ओ टी ऐप हमने, अगर आपके पास डाउनलोड कर लोगे तो आपको डायरेक्ट ओ टी ऐप दिखेगा। और गाइस मैं बता दूं, मैंने फर्स्ट वाली जो वीडियो बनाई थी उसको और ये वीडियो दोनों मिला के रेफ़र करो आप, के वाई सी वाली वीडियो जो मैंने बनाई थी, तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। क्योंकि ये मैंने इस जल्दी जल्दी में मैंने रिकॉर्ड किया है, क्योंकि आप लोगों को थोड़ा दिखा दूं कि बहुत सारे लोग थे जो बोल रहे थे ये प्रोसेस फेक है। तो गाइज़ ये मुझे के वाई सी का पॉपअप आया, इसीलिए मैंने रिकॉर्ड किया ये वीडियो, ठीक है। यहाँ पे हम पासवर्ड डालेंगे, जो मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया बताया था कैसे पासवर्ड डालना है, वो सारी चीज़ें देख लीजिएगा आप, ठीक है। पासवर्ड डालेंगे और फिर यहाँ से सारा डिटेल मैंने ऑलरेडी फिल किया हुआ था, इसलिए फिल यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट किया, फिर कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू यहाँ पे दे रहा है आधार कार्ड और पासपोर्ट, तो मैं आधार कार्ड सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे अपलोड आधार फाइल पे क्लिक करेंगे। स्कैन आधार कार्ड को छोड़ देंगे, अपलोड आधार फाइल पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद इसके बाद हम आधार की वेबसाइट पे जाएंगे और आधार वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। मैंने डाउनलोड कर लिया ऑलरेडी। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट यहाँ पे सिक्योर कोड मैंने लास्ट वीडियो में जो डाला था वही सिक्योर कोड डाल देंगे यहाँ पे, ठीक है। सिक्योर कोड जो भी आप डाले होंगे वो डाल देंगे यहाँ से। आपको बनाना पड़ेगा ओ टी ऐप में जाके। मैं यहाँ पे डायरेक्टली सब बनाया हुआ था, इसीलिए मेरा सब ऐसे दिख रहा है। उसके बाद फिर कंटिन्यू कर देंगे मोबाइल वेरिफिकेशन में।
मोबाइल नंबर डाल देंगे, ठीक है, सारी डिटेल आ जाएगी। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, ठीक है, ओके कर देंगे हम। और ये कुछ देर बाद दिखा देगा कि आपका आधार जो है लिंक हो गया है ओटी के साथ। अब इसका जो थर्ड वाला प्रोसेस है उसके बारे में हम बात करेंगे। थर्ड वाले प्रोसेस में जो मैंने फर्स्ट ओटी ऐप डाउनलोड करना है, सेकंड वेरीफाई करना आइडेंटिटी, और थर्ड जो है कि उसको ओटी के साथ ये आइडेंटिटी हो गया है, आइडेंटिफाई हो गया या नहीं, उसके ऊपर हम बात करेंगे, ठीक है। तो अभी हम आएंगे थर्ड वाले पे, वेरीफाई विद ओटी, उस पर हम चेक करेंगे, ठीक है। हमने क्लिक किया, यहाँ पे देखो दिख रहा है वेरीफाइड, वहाँ पे टिक भी बैच भी दिखाती है वेरीफाइड का, ठीक है। तो इसका मतलब वेरीफाई हो गया, अभी आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अगर गाइस आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक करें मेरे वीडियो को, और आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें, ठीक है गाइस। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।